तो भाइयों, हम लोग आ चुके हैं बनारस के दशाश्वमेध घाट पर और ये आप नज़ारा देख रहे हैं सामने से। और ये सुबह का दो बज के पचास मिनट हुआ है। अभी घाट पे बहुत ही कम दर्शनार्थी आए हुए हैं। धीरे धीरे संख्या बढ़ रही है और सुबह का समय काफ़ी अच्छा होता है, रोमांचक होता है। सुबह बनारस, शाम बनारस कहा भी गया है। ये देख सकते हैं धीरे धीरे लोग स्नान करना प्रारंभ कर चुके हैं। ये बाबा जी ने यहाँ लगा दिया है अपना चौकी। अभी जो भी गंगा स्नान करके आएँगे वो अपना चंदन वगैरह लगवाते हैं। जय हो गंगा माता की। ये देख रहे हैं नज़ारा। दशाश्वमेध घाट कहते हैं, बहुत ही प्राचीनतम घाटों में से है और यहाँ पर स्नान करने का अलग ही महत्व है। बाबा जी ने अपना पंडाल सजा लिया है। ये देख रहे हैं आप लोग। ये हम एक ही घाट पर हैं, कहते हैं यहाँ पे अट्ठासी घाट है टोटल। एक बार हमने पदयात्रा भी की थी अपने साथियों के साथ, हमारे साथ थे बबलू सर और कुंदन सर। तब हमने पैदल यात्रा के द्वारा पूरा सभी घाटों का भ्रमण किया था। उसका नज़ारा हम नहीं दिखा पाए। यहाँ पे गंगा आरती होती है, अभी सुबह के समय गंगा आरती होगी, गंगा सेवा निधि। तो जब भी मन करे गंगा स्नान का, तो कहते हैं सबसे अच्छा घाट है दशाश्वमेध घाट बनारस में। यहाँ ज़रूर आएँ आप लोग और फिर सभी घाटों का भ्रमण पैदल करें।